जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी को kp study point YouTube channel पर। तो आप सभी को बता दें, SSC GD भर्ती 2021 को लेकर एक बड़ी अपडेट जारी किया गया है। यानी कि आप सभी को पता है कि SSC GD के अंतर्गत जो आपका वैकेंसी जारी किया गया है उसमें पच्चीस हज़ार दो सौ इकहत्तर पोस्ट है, लेकिन भर्ती में जो आपकी पोस्ट की संख्या है इसे बढ़ाने को लेकर एक अपडेट जारी किया गया है। साथ ही साथ इसका Exam Date कब तक होगा वो भी बताया गया है। तो आज की इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं इसके बारे में, तो वीडियो में बने रहिए। चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी को बता दें कि अगर आप सभी SS कांस्टेबल जीडी की तैयारी कर रहे हैं और इसके लिए अगर आप सभी कंप्लीट गाइड यानी कि संपूर्ण गाइड परचेज करना चाहते हैं तो चक्षु पब्लिकेशन का आप सभी बुक परचेज कर सकते हैं। इसमें सभी सब्जेक्ट आपको देखने को मिल जाएगा और इसका सॉल्यूशन आंसर सभी कुछ आपको एक ही बुक में देखने को मिलेगा। साथ ही साथ एक प्रैक्टिस सेट है, इसे भी आप सभी ले सकते हैं। तो एक कंप्लीट गाइड है यानी कि संपूर्ण गाइड है और एक प्रैक्टिस सेट है। तो इन दोनों बुक का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, आप सभी जाकर इसे ऑनलाइन ऑर्डर कर सकते हैं या ऑफलाइन मार्केट से भी इन दोनों बुक को आप परचेज कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप सभी को बता दें कि जो ये न्यूज़पेपर आप देख रहे हैं ये हिंदुस्तान का न्यूज़पेपर है और ये कल का न्यूज़पेपर में इसके बारे में जानकारी दिया गया है। यहाँ पे आप सभी देखेंगे जीडी कांस्टेबल भर्ती में अब तक तीन लाख से अधिक आए आवेदन, जल्द होगी परीक्षा। यहाँ पे आप सभी देखेंगे केंद्रीय सुरक्षा बल में जीडी कांस्टेबल भर्ती हेतु कर्मचारी चयन आयोग द्वारा नोटिफिकेशन हाल ही में जारी किया गया है। उम्मीदवारों द्वारा 17 जुलाई से ही आवेदन किए जा रहे हैं। अब तक कुल तीन लाख से अधिक उम्मीदवारों ने आवेदन किए हैं। इस भर्ती परीक्षा के तहत सीमा सुरक्षा बल में सीआईएसएफ, आईटीबीपी, बीएसएफ, एसएसबी समेत अन्य विभागों में जीडी कांस्टेबल पदों पर भर्ती की जाएगी। यहाँ पे आप सभी देखेंगे नीचे के तरफ बताया गया है काफी लंबे समय के बाद इस भर्ती में पदों की संख्या चालीस हजार से अधिक रहने की संभावना जताई जा रही थी, लेकिन हाल ही में जारी नोटिफिकेशन में इसके पदों की संख्या पच्चीस हजार दो सौ इकहत्तर बताया गया है। और यहाँ पे आप सभी को बता दें, यहाँ पे बताया गया है लेकिन आयोग के सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार पदों की संख्या में कभी भी बदलाव किया जा सकता है। वहीं इसकी परीक्षा आगामी नवंबर दिसंबर महीने में आयोजित कराई जा सकती है। यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं, यहाँ पे आपको बताया गया है कि चालीस हजार जो है पोस्ट पर आपका भर्ती जारी होने वाला था, लेकिन जो वैकेंसी जारी किया गया पच्चीस हजार दो सौ इकहत्तर पोस्ट पर, आप सभी को पता है। और यहाँ पे बताया गया है कि आयोग के सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार पदों की संख्या में कभी भी बदलाव किया जा सकता है, यानी कि पदों की जो संख्या है, पोस्ट संख्या है, उसमें कभी भी बदलाव किया जा सकता है। और अगर ऐसा किया जाता है तो गारंटी है कि आपका जो पोस्ट है वह पच्चीस हजार दो सौ इकहत्तर से बढ़कर चालीस हजार तक हो सकता है। तो ये जो है अभी हुआ नहीं है, लेकिन इसके बारे में जो है बताया गया है।
और यहाँ पे आप सभी देखेंगे कि इसकी परीक्षा जो है आगामी नवंबर दिसंबर महीने में आयोजित कराई जा सकती है, यानी कि जो इसकी एग्जाम है आपका नवंबर दिसंबर में होने वाला है और इसके बारे में मैंने आपको पहले भी बताए हैं। तो यहाँ पे जो है इस भर्ती के बारे में अपडेट जो है ये हिंदुस्तान का जो न्यूज़पेपर होता है उसमें जो है इस भर्ती के बारे में जो है ये अपडेट दिया गया है। ये कोई फेक अपडेट नहीं है, आप सभी को बता देते हैं पहले ही। तो यही था अपडेट, I hope आप सभी समझ गए होंगे। और SSC GD से संबंधित अगर आप कोई भी जानकारी चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। और SSC GD रिलेटेड सभी न्यूज पाने के लिए इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पर आपको SSC GD रिलेटेड सभी जानकारी दी जाती है। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।